Hello everyone, this is Sabiha Noor. Welcome back to our channel Stairs to Excellence, जहाँ पे आपको B.Ed से रिलेटेड वीडियोस मिलते हैं। सो गाइस, आज का सेशन हमारा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, जिसमें मैं बात करने वाली हूँ how to evaluate students online. Students को हम कैसे इवैल्यूएट कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं। Now due to this Covid situation अब सारी क्लासेस ऑनलाइन ही होती है, तो स्टूडेंट्स को असेस करने के लिए, उनकी अंडरस्टैंडिंग, उनके कॉन्सेप्ट को समझने के लिए या उनके अंदर इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए बहुत सारे एप्लीकेशंस अवेलेबल है, बहुत सारी वेबसाइट्स है जिसको हम Online teaching में यूज़ कर सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से। सो, आज मैं आपको कुछ ऑनलाइन Quizzez के बारे में बताऊंगी जो आप इजीली अपने स्टूडेंट्स के लिए बना सको और आपका ज़्यादा टाइम भी कंज्यूम ना हो। सो, शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पर और आपको टाइप करना है Kahoot. ओके, Kahoot application हम लोग डाउनलोड करेंगे क्विज क्रिएट करने के लिए। सो, इसको हम लोग करेंगे इंस्टॉल अपने सेलफोन में। ये आप ऑनलाइन भी बना सकते हो और इसका एप्लीकेशन भी आप मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। यूजुअली मैं मोबाइल में डाउनलोड करके क्विज क्रिएट करती हूँ क्योंकि हैंडी है मोबाइल और हम जब चाहें, जब हमारे पास टाइम हो, हम कहीं भी बैठ के क्विज क्रिएट कर सकते हैं अपने स्टूडेंट्स के लिए। सो, इसीलिए मैं सेलफोन ही प्रेफर करती हूँ एंड यूजुअली सेलफोन ज़्यादा हैंडी होता है तो लोग इसे uh, बना सकते हैं इससे ज़्यादा ईजीली। ओके, सो मेरा एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है, इसको मैं ओपन करूँगी। सो, अब मैं ये एप्लीकेशन को ओपन करूँगी एंड ये मेरा Kahoot का welcome page है। You don't need any account to play before you get started, please answer these two questions. So यहाँ पे स्टूडेंट्स को कोई भी आईडी से इंटर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नाउ मैं नेक्स्ट पे करती हूँ, choose your account type, teacher, student, professional या पर्सनल। तो मैं टीचर हूँ तो मैं टीचर के अकाउंट पे क्लिक करूँगी। जहाँ भी आपका जो भी वर्क प्लेस है, करंट वर्क प्लेस, आप उस पर सेलेक्ट कर सकते हो। एंड ये दोनों चीज़ होने के बाद आपको ये दो ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, log in and sign up. अगर आप Kahoot पहली बार डाउनलोड किए हो और आपकी आईडी नहीं है तो आपको साइन अप करना है, और अगर ऑलरेडी आईडी क्रिएटेड है then log in पे क्लिक करना है। सो, मेरी आईडी ऑलरेडी बनी हुई है Kahoot पे, सो मैं लॉग इन पे क्लिक कर रही हूँ एंड मैं यूज़र नेम एंड पासवर्ड डाल दूँगी। सो यहाँ पे मेरा पासवर्ड एंड यूज़र नेम आ चुका है। अब मैं लॉगिन करूँगी। सो, ये मेरा पेज अब ओपन हो जाएगा। Click on this maybe later, ठीक है। सो, ये मेरे ऑलरेडी दो क्विज मैंने बना रखे हैं जो आपको देखने को मिल रहा होगा, life process in living organism and living world and classification of microbes. ये दो मैंने क्विज ऑलरेडी स्टूडेंट्स के लिए बना के रखे थे। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि क्विज़ को कैसे क्रिएट करना है kahoot में। अब आपको बॉटम पे क्रिएट का बटन दिख रहा है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। आपको ये डिस्प्ले देखने को मिलेगा, tap to add cover image. जो भी आपका टॉपिक है जिससे रिलेटेड आप क्विज़ क्रिएट करना चाहते हो, चाहे वो साइंस हो, सोशल साइंस हो, हिस्ट्री हो, इंग्लिश हो, उससे रिलेटेड कोई भी इमेज आपके पास अवेलेबल है आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं अभी जो क्विज़ एंटर करने वाली हूँ वो क्वेश्चंस इंडिया से रिलेटेड होंगे, तो मैं यहाँ पे फ़ोटोज़ में जाकर सिंपली मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा था इंडिया का फ्लैग, तो मैं उस पर क्लिक कर दूंगी, ठीक है। सो मेरा कवर इमेज ऐड हो गया है। अगर मुझे क्रॉप करना है तो मैं क्रॉप कर सकती हूँ। अगर मुझे लग रहा है कि ये सही साइज़ है सो मैं इसको कुछ भी नहीं करूँगी। Now I will click on this button save, ठीक है। तो हमारा इमेज जो है कवर इमेज वो सेव हो जाएगा। टाइटल ना, इंटर टाइटल, जो भी आपका टॉपिक रहेगा उसका टाइटल आपको यहाँ पे डालना है। सो मैंने आपको बताया कि मैं क्योंकि इंडिया के बारे में क्विज क्रिएट करने वाली हूँ, सो अबाउट इंडिया, ठीक है, मेरा टाइटल रहेगा। डिस्क्रिप्शन अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं डालना है तो it's okay. And visible to everyone रखना है आपको। नेक्स्ट, अब आपको यहाँ पे ब्लू कलर का जो ऐड क्वेश्चन दिख रहा है उस पर क्लिक करना है और आपके जितने भी क्विज के क्वेश्चंस हैं जो आपने सोच रखे हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ दिख रही होगी, that is quiz and true और फॉल्स। ये फ्रीली अवेलेबल है और बाकी सब पेड है, that is puzzle, type answer, quiz plus audio, poll, ये सब के लिए आपको प्रीमियम वर्जन डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। ये फ्रीली अवेलेबल नहीं है। क्विज एंड ट्रू और फॉल्स आप फ्रीली यूज़ कर सकते हो। तो मैं आपको ये दोनों यूज़ करके बताती हूँ कि कैसे हम इसको आ, ये क्रिएट कर सकते हैं यूज़ करके। सो क्विज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें क्वेश्चन इंटर करना है और चार ऑप्शंस पे क्लिक करके हमें ऐड करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं दूंगी that who is popularly who is popularly known as father of Indian Constitution, ठीक है। So this is my first question, who is popularly known as father of Indian Constitution, and options मैं दे दूंगी यहाँ पे Lala Lajpat Rai, next is Mahatma Gandhi, Next is Doctor B R Ambedkar. Okay, यहाँ पे आपको स्पेलिंग भी चेक करते रहना है साइमल्टेनियसली टाइप करते हुए। And then last option will be Indira Gandhi. ठीक है, तो ये चार ऑप्शंस मैंने रख दिया है। इसमें से जो राइट ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है, उस पर आपको सिंपली क्लिक करके यहाँ पे आपको जो करेक्ट आंसर दिख रहा है इसको विजिबल कर देना है। ठीक है, नेक्स्ट आपको क्वेश्चन ऐड करने के लिए फिर ये प्लस साइन पे ऐड करना है, तो क्विज डालना है या फिर ट्रू और false, that is all up to you. तो यहाँ पे फिर से मैं क्विज ही एंटर करने वाली हूँ। सो सेकेंड क्वेश्चन मेरा क्विज ही है, जिसमें मेरा क्वेश्चन होगा the Republic Day parade starts from, the Republic Day parade starts from. Okay, options में रख देती हूँ Red Fort, next will be Rashtrapati Bhavan, Rashtrapati Bhavan, next will be Vijay Chowk, and then last will be India Gate. Okay, so इसमें से जो राइट ऑप्शन है that is Rashtrapati Bhavan, इसको मैं कर दूंगी विजिबल, मतलब this is my correct answer. Okay, next question में मैं रखूंगी अब ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स में देखो ट्रू और फॉल्स ऑलरेडी लिखा हुआ है आपको यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ जो भी आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा उस पर आपको क्लिक करना है। सो, यहाँ पे सबसे पहले टाइप करूँगी क्वेश्चन। मेरा क्वेश्चन है Karnam Malleswari was the first Indian woman to win a medal in the Olympics. ये रहा मेरा question. So if the question is true then आपको करेक्ट आंसर करना है यस, अगर फॉल्स है तो फॉल्स पे करना है। ठीक है, साइमल्टेनियसली आप दोनों पे नहीं कर सकते हो, उसके लिए आपको प्रीमियम वर्जन डाउनलोड करना पड़ेगा। ओके, सो यहाँ पे मैंने तीन क्वेश्चन ऑलरेडी इंटर कर दिए हैं, आप देख सकते हो। अगर आपको कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको आगे पीछे करना है तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, स्लाइड स्वैप कर सकते हो यहाँ पर। ठीक है, आपको दिख रहा होगा कैसे मैं कर रही हूँ। जैसे थर्ड को सेकेंड पे, सेकेंड को थर्ड पे करना है तो आप सिंपली स्लाइड को स्वैप कर सकते हो। अच्छा, ऊपर जो टॉप राइट पे जो तीन बटन आपको दिखाई दे रहे होंगे, यहाँ से आपको कई सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। प्रीव्यू मतलब आपका जो भी क्वेश्चन है ये प्रीव्यू आप कैसा दिखेगा स्क्रीन पर, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पता चलेगा। डुप्लीकेट क्वेश्चन मतलब जो आपका सेकंड क्वेश्चन है ये एक और बार आ जाएगा, डुप्लीकेट हो जाएगा। चेंज पॉइंट्स मतलब जितना आपका इंडिविजुअल क्वेश्चन का पॉइंट है उसको अगर आपको बदलना है, जैसे choose how many points you award for a correct answer to this question. अगर कोई बच्चा करेक्ट आंसर देता है तो आपको उसको कितना पॉइंट अवार्ड कर आ, देना है। ठीक है, थाउजेंड देना है तो click on the thousand points and two thousand देना है तो टू थाउजेंड पे। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्या है, डिलीट। अगर आपको कोई क्वेश्चन डिलीट करना है सो आप यहाँ से सिंपली डिलीट कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हमारा क्विज रेडी है, तीन क्वेश्चंस मैंने डाल दिया है। ठीक है, अब आपको सिंपली करना है बैक एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आपका cover page, title, visible to everyone and three question. ठीक है, आपको क्लिक करना है सेव बटन पे। सेव होने के बाद ये हमारे लाइब्रेरी में शो कर रहा है। ठीक है, now it is saved. अब ये सबके लिए सेव है। तो अगर आपको स्टूडेंट्स को ये शेयर करना है सो आपको प्ले बटन पे क्लिक करना है। प्ले बटन पे क्लिक करने के बाद आपको टीच और असाइन चैलेंज, ये दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। असाइन चैलेंज पे क्लिक करके आपको यहाँ पे it ends on, ठीक है, मतलब आपको अगर डेट चेंज करनी है तो आप यहाँ पे डेट चेंज कर सकते हो कि कब तक आपको ये आपका अपना क्विज़ ख़त्म करना है, उसका सेट टाइम चेंज कर सकते हो। प्लेयर लिमिट हंड्रेड है, मिनिमम पार्टिसिपेंट्स जो आपका चैलेंज ले सकते हैं वो हंड्रेड है। हंड्रेड से ज़्यादा अगर आपको इंक्रीज़ करना है तो आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, ठीक है, वरना मिनिमम हंड्रेड लोग इसको प्ले कर सकते हैं फ्री वर्जन में। क्वेश्चन टाइमर, हर क्वेश्चन के लिए टाइमर अगर आपको रखना है सो आपको इसको विजिबल करना है, अगर नहीं रखना क्वेश्चन टाइमर तो आप इसको विजिबिलिटी इसकी हटा सकते हैं। ठीक है, चैलेंज ऑप्शन में आपको दो अदर ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, that is randomise answer order, मतलब आपने जो भी आंसर ऑर्डर रखा है वो चेंज हो जाएगा, या फिर second is hide player position, जो स्टूडेंट्स की प्लेयर पोजीशन होगी फर्स्ट सेकंड थर्ड वो छुप जाएगी। तो अगर आपको नहीं बताना स्टूडेंट्स को अपने हाइड करना है तो आप यहाँ पर इसकी विजिबिलिटी ऑन कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि स्टूडेंट्स देखें तो आप इसको सिंपली ऑफ कर सकते हो। एंड then create, create करने के बाद आपको ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको कोड देखने को मिलेगा, तो अगर आप सिंपली अपने स्टूडेंट से कोड भी शेयर करते हो तो वो लोग क्रोम पे जाके अगर kahoot गेम कोड लिखेंगे और ये कोड एंटर करेंगे तो आपका चैलेंज खुल जाएगा, मतलब आपका क्विज ओपन हो जाएगा। ओके, एंड वो सब लोग आपका जो क्विज़ है वो इस कोड के ज़रिए खेल सकते हैं। लेकिन अगर आप लिंक शेयर करना चाहते हो तो आप यहाँ से व्हाट्सएप है और भी अदर एप्लीकेशंस है जहाँ से आप अगर शेयर करना चाहो तो आप शेयर कर सकते हो। ठीक है, सो यहाँ से आप अपना लिंक शेयर कर सकते हो और अगर कोड भी शेयर करते हो तो आपका स्टूडेंट्स क्विज आपका खेल सकता है। And then click on done button. अब यहाँ पे मैंने एज अ टीचर एक क्विज़ क्रिएट कर लिया, तीन क्वेश्चंस जिसमें मैंने ऐड किया और वहाँ पे मैंने अपने स्टूडेंट से कोड जो है शेयर कर लिया। तो अब एज अ स्टूडेंट मैं कैसे ओपन करूँगी अपना पेज, तो यहाँ पर मैं सिंपली जा सकती हूँ क्रोम में। क्रोम में मैं यहाँ पर लिखूँगी Kahoot गेम कोड एंड जो फर्स्ट साइट आएगी as a student I will open this site. यहाँ पे मैं गेम पिन जो मेरी टीचर देगी that is zero eight six nine one three two, जो हमने ऑलरेडी बनाया था, ये उसी का कोड है। मैं एज अ स्टूडेंट ये कोड एंटर करूँगी एंड then मेरी टीचर ने जो भी बनाया है kahoot, जो क्विज़ बनाया है वो उस मैं प्ले करूँगी। तो अगर मेरे पास एप्लीकेशन है तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन आएगा, तो ये मैं एप्लीकेशन में भी जाके खेल सकती हूँ या फिर क्रोम में खेल सकती हूँ। तो एज अ स्टूडेंट मैं फ़िलहाल तो इसको क्रोम में प्ले प्ले कर रही हूँ ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है, सो इस तरीके का स्क्रीन आपको देखने को मिलेगा अपने स्टूडेंट्स के फ़ोन पे। इंटर निक नेम, जो भी आपका नाम है, जो भी स्टूडेंट्स का नाम है, स्टूडेंट एंटर करेगा अपना नाम, ठीक है, एंड then go. ये हमारा कवर पेज आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे, अबाउट इंडिया जो हमारा टाइटल था, एंड then timer, ठीक है। सो इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। Now who is popularly known as father of Indian constitution? मैंने क्वेश्चन पढ़ लिया, अब मेरे पास ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन है, तो इसमें जो भी करेक्ट ऑप्शन है इस पर मैं क्लिक करूँगी, ठीक है। मैंने रॉन्ग ऑप्शन पे क्लिक किया, महात्मा गांधी पे। सो यहाँ पे मुझे राइट ऑप्शन अब दिखा रहा है कि the answer is doctor B R Ambedkar. Clear? Next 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 question is true और false. Karnam Malleswari was the first Indian woman to win a medal in the Olympics. True false? तो यहाँ पे मैंने लिखा true. Okay, now I got the points, nine hundred points I got, ठीक है। And then next next third question हमारा है the Republic Day parade starts from. तो यहाँ पर मैं सिंपली क्लिक कर दूंगी राष्ट्रपति भवन। ओके, अगेन जितना जल्दी हमारा स्टूडेंट क्लिक करेगा उतना ज़्यादा उसको पॉइंट्स मिलेगा। तो यहाँ पर ये बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम होता है, जो स्टूडेंट्स खेलते हैं उनको यहाँ पे उनका पॉइंट्स दिखाई देता है। अभी फ़िलहाल तो मैं एक ही प्लेयर इसको प्ले करके आपको बता रही हूँ कि कैसा आपके बच्चों के स्क्रीन पे दिखाई देगा। सो यहाँ पर इसलिए सिर्फ मेरा ही नाम विजिबल है, ठीक है। अब सपोज़ कि आपने गेम कोड शेयर किया और आपके सारे स्टूडेंट्स ने उसको खेला, अटेम्प्ट किया, ठीक है। अब आपको देखना है रिपोर्ट्स और जाननी है बच्चों की अंडरस्टैंडिंग कि कौन सा क्वेश्चन किसको नहीं समझा। सो आप फिर से kahoot पे जाइए, जो भी आपने क्विज क्रिएट किया था लाइब्रेरी में जाना है आपको। लाइब्रेरी में जो राइट साइड पे आपको रिपोर्ट्स दिख रही है वहाँ जाना है। अब आपने जो भी क्विज़ शेयर किया था उसकी आपको रिपोर्ट देखनी है। तो अबाउट इंडिया हमने बनाया था, क्रिएट किया था। अब क्योंकि यहाँ पे मैं एक ही प्लेयर हूँ सो आप हमें रिपोर्ट सही दिखाई नहीं देगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ living world and classification of microbe का, ठीक है, जो कि अट्ठाईस स्टूडेंट ने खेला है, ठीक है। सो यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन किसने नहीं कंप्लीट किया, किसको हेल्प की ज़रूरत पड़ी, कितना डिफिकल्ट क्वेश्चन था, ये सब आपको देखने को मिलेगा। Also you can see the students name and their points, ठीक है। सो यहाँ पर इन सब के स्टूडेंट्स के पॉइंट्स है, उनके नेम है, तो आप देख सकते हो। सो, आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करके अपने स्टूडेंट्स को जो है अंडरस्टैंड कर सकते हो कि कितनी कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग हुई है, और आप अपने लेक्चर को और ज़्यादा ब्यूटीफुल जो है प्रेजेंट कर सकते हो और उसमें कुछ न्यूनेस ला सकते हो, ठीक है। ये हो गया kahoot. सेकंड मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे ऑनलाइन पजल क्रिएट कर सकते हो या फिर वर्ड सर्च क्रिएट करके आप अपने पी पी टी पर लगा सकते हो, ठीक है। जो टीचर प्रेजेंटेशन से पढ़ाती है वो कैसे क्रिएट कर कर क्रिएट करके अपने पी पी टी पर यूज़ कर सकती है। सो सिंपली हमें यहाँ पे लिखना है ऑनलाइन Online puzzle creator, online puzzle maker, ठीक है। गूगल क्रोम पे जाके आपको लिखना है online puzzle maker. Online puzzle maker आप लिखने के बाद आपको जो फर्स्ट साइट दिख रही है that is puzzle maker dot discovery education dot com, इसी पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे जो है ऑप्शंस दिख रहे होंगे जो कि फ्रीली अवेलेबल है। That is word search है, क्रिस क्रॉस पजल है, डबल पजल है, फॉलन फ्रेजेस है, मैथ स्क्वायर है, मेस पजल है, लेटर टाइल पजल है, क्रिप्टोग्राम है, नंबर ब्लॉक्स है एंड हिडन मैसेज पजल है। तो आप देख रहे हो कितने सारे पजल्स यहाँ से हम लोग क्रिएट कर सकते हैं अपने स्टूडेंट्स की लर्निंग को बेस्ट करने के लिए और प्लस अपने क्लास को इंटरैक्टिव बनाने के लिए और स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए। सो, मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी कि वर्ड सर्च और क्रिस क्रॉस पजल कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। बाकी चीज़ भी आप खुद एक्सप्लोर करना। सो वर्ड सर्च पजल मैं आपको बताती हूँ कि कैसे क्रिएट करना है। सिंपली आपको वर्ड सर्च पजल पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको टाइटल डालना है अपने पजल का, जो भी आपका पजल है उससे रिलेटेड आपको टाइटल डालना है। तो मेरा पजल है for example parts of body parts name, ठीक है, बॉडी पार्ट्स नेम। आपका कोई भी पजल हो सकता है, आप उस पजल पे क्लिक uh, उस हिसाब से मतलब नाम रख सकते हो। बॉडी पार्ट्स नेम मैंने रख दिया है टाइटल। यहाँ पे स्टेप टू क्या है, enter the size of your word search puzzle. कितना साइज रखना है अक्रॉस और डाउन में, तो fifteen fifteen words numbers enough है। तो ये सब जो सेटिंग है ये मैं नहीं छूँगी, इसको मैं ऐसे ही रहने दूँगी। आपको सीधा आना है स्टेप सिक्स पे and you what you have to do is you have to enter your words. जो भी डेटा है आपका, जो भी वर्ड्स है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। नाउ क्या लिखा हुआ है, separate your words with comma space और type each word on a new line. Any character that is not a letter will be considered a space. तो यहाँ पे हमें क्यों की बनाना है एक वर्ड uh, सर्च। तो यहाँ पर मैं बॉडी पार्ट्स नेम लिखूंगी, जैसे mouth, mouth and then comma and then again what I will write, hand comma leg comma hand comma and then uh, cheek, then comma chin and then comma and then neck. Okay, ठीक है, इतना I guess enough है। ओके, एक और डाल देती हूँ मैं हैंड, ठीक है, इतना इनफ है। Okay, now what you have to do, just scroll it down and click on create my puzzle. तो ये ऑटोमेटिकली वेबसाइट आपका पजल क्रिएट करेगी, ठीक है। सो क्रिएट my puzzle पे आपको क्लिक करना है and then you can see आपका पजल क्रिएट हो गया है। सो students को यहाँ पर फाइंड आउट करना है ये सारे वर्ड्स और यहाँ पर आपका ये पजल है। तो आप इस पर क्लिक करके इस इमेज को डाउनलोड कर सकते हो और ये इमेज हो गई डाउनलोड, और ये डाउनलोड डाउनलोडेड इमेज आप अपने प्रेजेंटेशन पर कॉपी पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे शो आंसर। यहाँ पे हमने जो भी इंटर किया था यहाँ पे आपको आंसर देखने को मिलेगा कि कौन सा आंसर कहाँ है, ठीक है, एज अ टीचर के रेफरेंस के लिए कि कौन सा आंसर कहाँ है, ठीक है। Then print puzzle करना है तो प्रिंट कर सकते हो, सेव करना है तो सेव कर सकते हो। अगर आपको ये पज़ल का प्लेस चेंज करना है, जैसे कि अभी आ, ये आंसर जो है वो इधर है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि नहीं, थोड़ा सी और डिफ़िकल्ट हो जाए, तो ये रीबिल्ड पज़ल पे मैं क्लिक कर सकती हूँ, ठीक है। सो जो पज़ल है मेरा वो रीबिल्ड हो जाएगा। एंड then show answer करूँगी तो मेरे जो वर्ड सर्च है वो हिल गए हैं, है ना, आप देख सकते हो। सो अगेन अगर मैं इस मेरे को इसको क्लिक करना है तो मैं इस पर अगेन डाउनलोड करूँगी और मैं यही सेम चीज़ कॉपी कर सकती हूँ और स्टूडेंट्स को बोल सकती हूँ कि you have to identify the body parts name in this. And then वो लोग जूम से हैं, अगर आप ऑनलाइन तो जूम से एनोटेशन यूज़ कर करके आपको बता सकते हैं डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के नेम। ओके, सो ये बहुत ही फास्ट हो जाता है, आपको सिर्फ और सिर्फ डेटा इंटर करना है, that's it. सो अभी हमने सीखा कि वर्ड सर्च पजल कैसे क्रिएट करते हैं। अब हम सीखेंगे कि क्रिस क्रॉस पजल कैसे बनाते हैं। सो, हम क्लिक करेंगे इस पर एंड then again हमें स्टेप वन में हमारा टाइटल एंटर करना है पजल का। तो मेरा टाइटल होगा अबाउट इंडिया, ठीक है, about India, that's it. Now step two में क्या करना है, enter your words and clues. मुझे यहाँ पे वर्ड भी इंटर करना है और हिंट भी देना है स्टूडेंट्स को, सो that वो लोग गेस कर सके कि कौन सा वर्ड होगा, क्या आंसर होगा, ठीक है। So on each line enter a word followed by a space and then the clue for that word. So for example मेरा वर्ड है पिकॉक, ठीक है, एंड मैं चाहती हूँ कि स्टूडेंट गेस करे ये वर्ड को एक क्लू के साथ, and the clue is Indian national bird, ठीक है, ये मेरा रहा क्लू। ओके, सो इसी तरीके से आपको बाकी के डेटा भी इंटर करते रहना है। सो टाइगर मैंने लिखा सेकंड, एंड then मैंने लिख दिया Indian national animal. Okay, this is my second clue, Indian का I capital, yes. And the third one is dolphin, and मेरा क्लू है that national national aquatic animal, national aquatic animal of India, of India, ठीक है, ये हो गया मेरा third one. And next will be Vande Mataram नहीं, hockey, hockey. So hockey is the Indian नेशनल गेम, है ना, नेशनल गेम ऑफ इंडिया और इंडियन नेशनल गेम। सो ये मैंने चार इंटर किया है, आप और भी इंटर कर सकते हो। एंड then words और क्लूज इंटर करने के बाद आपको क्रिएट my puzzle पे क्लिक करना है। सो आपका पजल ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा as you can see here, ठीक है। सो हमने चार वर्ड्स एंटर किया था, आप देख सकते हो अक्रॉस और डाउन में स्टूडेंट्स को हिंट दिया रहेगा and they have to identify. तो जो भी आप टॉपिक पढ़ा रहे हो उससे रिलेटेड आप हिंट दे सकते हो स्टूडेंट्स को एंड then students को वो वर्ड यहाँ पर लिखना है, ठीक है, ये कौन सा वो वर्ड है। सो आप सिंपली इसको भी कॉपी कर सकते हो या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो एंड स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप क्रॉप करके अपने प्रेजेंटेशन पे उसको पेस्ट कर सकते हो। सो I hope आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। सो, अगर आपको पसंद आया तो सिंपली लाइक कर दीजिए प्लीज़, और अगर चैनल पर नहीं हो तो सिंपली आपको सब्सक्राइब करना है और खूब सारा अपना प्यार दिखाना है हमारे कमेंट सेक्शन में, ढेर सारा प्यार दिखाना है, एक नहीं बल्कि दो दो तीन तीन कमेंट कर दीजिए कि कैसा लगा वीडियो। ओके एंड येस, अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए, अगर आपको और कुछ जानना है, so please message me, comment me in the comment section, क्योंकि और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम बच्चों को असेस करने के लिए और उनके अंदर इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि गूगल फॉर्म है, सर्वे मंकी है, बहुत सारे एप्लीकेशंस है, ठीक है। सो आप ये सब यूज़ कीजिए और अपने क्लासरूम में धूम मचाइए, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care of yourself and thanks a lot for watching.